निश्चय प्रभु आपको इन समस्याओं से भी छुटकारा देगा, इन बीमारियों से भी छुटकारा देगा, इन परेशानियों से भी छुटकारा देगा।
हर प्रकार के अंधकार की बातें, हर प्रकार की दुष्ट आत्माएँ, हर प्रकार की वो बुरी लतें इनके जीवन से नष्ट हो जाए।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो प्रेस सेंटर में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में, और आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है हमारे पास कि हम आने वाले दिनों में एक बहुत खूबसूरत भजन प्रभु यीशु मसीह की महिमा के लिए आप लोगों के सम्मुख लाने वाले हैं। और आप इस भजन को हमारे इस नए चैनल पर, जिसका नाम है amrita masih official, और इस चैनल पर जाकर आप हमारे इस भजन को सुन सकते हैं जो कुछ दिनों बाद इस चैनल पर आएगा। आप जरूर से इस चैनल को जाकर के सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये चैनल हमने बनाया है प्रभु की स्तुति के लिए, उसकी महिमा के लिए, ताकि हम इस चैनल पर भजनों को डालकर आप लोगों के साथ में मिलकर परमेश्वर की स्तुति और उसकी आराधना और उसका धन्यवाद कर सकें। तो जरूर से इस चैनल को एक बार जाकर देखें और उसे सब्सक्राइब करें। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह आपको दुष्ट से छुटकारा देगा। दुष्ट के कामों से, उसके प्रकोप से प्रभु आपको छुटकारा देगा। पूर्ण रूप से प्रभु आपको छुड़ाएगा। और आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में शामिल होइए। प्रभु यीशु मसीह आपको अवश्य छुटकारा देगा। दुष्ट बहुत सारे भाई बहनों के जीवन में अनेक प्रकार की समस्याओं को लेकर के आता है, उन्हें परेशान करता है, उनके जीवन में रुकावटें, बाधाएँ, अनेक प्रकार की बातों को, परेशानियों को, दुखों को, बीमारियों को लेकर के आता है। और हम में से बहुत से भाई बहन इस कारण बहुत चिंतित, निराश, परेशान रहते हैं। इसलिए आज हम प्रार्थना करेंगे ताकि प्रभु आपको इन सब बातों से छुटकारा दे। उस दुष्ट के जलते हुए हथियारों से, उसकी प्लानिंग से, उसकी योजनाओं से प्रभु आपको छुटकारा दे। उन जादू टोना से, उन अनेक प्रकार के विरोधियों से प्रभु आपको छुटकारा देंगे। एक वचन हम लोग पढ़ेंगे कुलुस्सियों की किताब, उसका पहला अध्याय और तेरह पद, जहाँ पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
उसी ने हमें अंधकार के वश से छुड़ाकर अपने प्रिय पुत्र के राज्य में प्रवेश कराया। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि उसी ने, मीन्स परमेश्वर ने हम सबको, आपको, मुझे, जो लोग प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, जिन्होंने उसे स्वीकार किया है, जिन्होंने उसके पीछे चलना स्वीकार किया है, किसके? प्रभु यीशु मसीह के, जिन्होंने उस पर भरोसा किया है, उनके लिए परमेश्वर का वचन कहता है। उन लोगों के लिए जिन लोगों को परमेश्वर ने चुना है, उन लोगों के लिए जो उसके धर्मी जन है, उन लोगों के लिए जो इस प्रार्थना को सुन रहे हैं, यानी कि प्रभु के लोग, उन लोगों के लिए परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर ने उन लोगों को अंधकार के वश से छुड़ा लिया है। परमेश्वर ने उन लोगों को उस दुष्ट के चुंगल से, उस दुष्ट से छुड़ा लिया। अंधकार मीन्स वो दुष्ट, शैतान के वश से परमेश्वर ने अपने लोगों को छुड़ा लिया है। किन लोगों को? जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया। तो यानी कि यदि आपने प्रभु पर विश्वास किया है और आप प्रभु के पीछे चल रहे हैं, तो आप इस बात पर विश्वास कर लें, इस वचन पर विश्वास कर लें कि आपने उस दुष्ट से छुटकारा पा लिया है, उस अंधकार से आपने छुटकारा पा लिया है। अब आप अंधकार में नहीं हैं, अब आप अंधकार में नहीं हैं, आप ज्योति में हैं, आप प्रकाश में हैं, आप प्रकाश में चल रहे हैं, आप ज्योति में चल रहे हैं। अब आप ज्योति की संतान बन चुके हैं, आप परमेश्वर की उपस्थिति में हैं, स्वयं परमेश्वर पवित्र आत्मा आपके अंदर वास करता है। तो अब आप अंधकार के वश में नहीं हैं, अब आप उस दुष्ट के वश में नहीं हैं, अब आप पर कोई भी जादू टोना नहीं है, अब आप पर कोई भी श्राप नहीं है, आपने छुटकारा पा लिया है। हालांकि हो सकता है आपके जीवन में कुछ समस्याएं हों, कुछ दुख हो, बीमारियां हों, परेशानियां हों, परंतु इसका मतलब ये नहीं कि आप श्रापों में जी रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप दुष्ट के चुंगल में हैं। नहीं, यदि आपने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया है, तो उसके पीछे चलना शुरू किया है, उसकी आज्ञाओं के अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करना शुरू किया है, उस प्रभु यीशु मसीह अपने पापों की क्षमा मांगी है, तो आप ज्योति की संतान हैं, आप प्रभु की संतान हैं। परमेश्वर का वचन कहता है कि उसने हमें अंधकार से छुड़ा दिया और अपने पुत्र यीशु मसीह के राज्य में प्रवेश करा दिया। अब हम प्रभु के राज्य में हैं, अब हम राज्य के वारिस हैं, अब हम ज्योति की संतान हैं। अब आप अंधकार में नहीं हैं, आप प्रकाश में हैं, आप उजियाले में हैं, आप अब दुष्ट के वश में नहीं हैं, आप अब प्रभु के द्वारा संचालित किए जाते हैं, आप अब प्रभु के राज्य में हैं, आप अब प्रभु के राज्य में हैं। इसलिए दोस्तों, आज शाम में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि अपने आप को ये न देखें कि आप दुष्ट के चुंगल में हैं, ये न सोचें कि आपको दुष्ट हैंडल कर रहा है, ये न सोचें कि शैतान आपके जीवन में रुकावटें बाधाओं को लेकर। नहीं, आप ज्योति की संतान हैं, आप प्रभु की संतान हैं, आप प्रभु के चुने हुए हैं, आप उसके धर्मी जन हैं। अब आप अंधकार में नहीं चल रहे, आप ज्योति में चल रहे हैं। आपको क्या करना है? आपको प्रभु की उपस्थिति में बने रहना है, उसके पीछे चलते रहना है, उस पर भरोसा रखना है। निश्चय प्रभु आपको इन समस्याओं से भी छुटकारा देगा। प्रभु ने उस दुष्ट से तो आपको छुटकारा दे दिया है, उन पापों से प्रभु ने आपको छुटकारा दे दिया है, उस अंधकार से प्रभु ने आपको छुटकारा दे दिया है, उस दंड से प्रभु ने आपको छुटकारा दे दिया है।
अब प्रभु आपको इन समस्याओं से भी छुटकारा देगा, इन बीमारियों से भी छुटकारा देगा, इन परेशानियों से भी छुटकारा देगा। इसलिए निराश न होइए, दुखी न होइए, चिंतित न होइए। आप प्रभु के लोग हैं, उसके चुने हुए हैं, उसके राज्य के वारिस हैं, आप उसके राज्य में हैं। इसलिए डरे नहीं, घबराए नहीं, निराश न होइए, दुखी न होइए, परेशान न होइए। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
सबको जय मसीह की। मेरा नाम निशा है और मैं महाराष्ट्र से बोल रही हूँ, बुलढाणा जिला से। मेरे जीवन में प्रभु ने अभी तेरह सितंबर को गवाही दी है, इसके लिए मैं प्रभु यीशु का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। मेरे मेरे हस्बैंड के बीच में बहुत मतलब चार पाँच दिन से लड़ाई झगड़े हो रहे थे। हम एक दूसरे से ऐसे से बात नहीं कर पा रहे थे, किसी न किसी वजह से लड़ाई झगड़े होते ही रहते थे। और फिर मैंने अमृता सिस्टर ने और पीके बदन ने मतलब उन्होंने तेरह सितंबर को जो रात को प्रेयर की कि पति पत्नी के बीच में लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाए, उस उस प्रेयर को मैंने सुना और रिसीव किया कि प्रभु यीशु ने मुझे मेरे परिवार में मेरे पति और मेरे बीच में जो लड़ाई झगड़े थे, प्रभु यीशु ने आ, उस लड़ाई झगड़े को ख़त्म कर दिया है। इसके लिए प्रभु यीशु का मैं कोटि कोटि दिल से धन्यवाद करती हूँ। उस प्रेयर को मैंने विश्वास के साथ रिसीव किया और मैंने मन में ऐसे विश्वास किया कि अभी कल सुबह हमारे जीवन में सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो वैसे ही हुआ। प्रभु यीशु ने उस प्रेयर के द्वारा मुझे आशीष दी। इसके लिए प्रभु यीशु का बहुत बहुत मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ और Amrita masih pk masih उनकी टीम का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। सबको जय मसीह की।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए। मैं आशा करती हूँ बड़े ध्यान से आपने प्रभु के वचन को सुना है और सच में आज से परमेश्वर आपके जीवन में कार्य करेंगे और हर प्रकार के अंधकार की बातों को आपके जीवन से दूर करेंगे। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान हमारे प्यारे अब्बा, आपका हृदय से धन्यवाद करते हैं। इस शाम में परमेश्वर पिता आपके सम्मुख आते हैं। प्यारे पिता, आप कितने अच्छे और भले और प्यार करने वाले पिता हैं, हम सबको गले से लगाने वाले पिता हैं। हम आपका धन्यवाद करते प्यारे अब्बा, और आप हमारी प्रार्थना हमेशा सुनते हैं प्यारे यीशु। आपका धन्यवाद करते हैं इस सुंदर से पल के लिए प्रभु, जब तेरे बेटे बेटियाँ प्रभु तेरे सम्मुख तुझसे बातचीत करने, तेरे वचन को सुनने प्रभु, हर एक उत्तम आशीषों को रिसीव करने के लिए प्रभु तेरे सम्मुख बैठे हैं। मैं प्रार्थना करती हूँ पवित्र आत्मा आपके अभिषेक से हर एक जन भर जाए। और मैं धन्यवाद करती हूँ आपकी holy holy and holy presence के लिए, उस पाक उपस्थिति के लिए प्रभु जो आज की शाम में हमारे साथ में। धन्यवाद पिता आपके वचन के अनुसार आपके कहे जाने के अनुसार आप हमारे मध्य में उपस्थित हैं। प्रभु धन्यवाद करते यीशु, हम अपने हाथों को उठाकर प्रभु तेरे नाम को प्रेज करते हैं। We praise your name, we praise your name because your name is beautiful, your name is powerful, your name is higher Lord. धन्यवाद करते प्यारे प्रभु, तेरा नाम ऊंचा है और उस ऊंचे नाम की हम प्रशंसा, उपासना, आराधना, स्तुति करते हैं। Thank you Lord father. और आज हमारे साथ जितने भाई बहन इस प्रार्थना में शामिल है प्रभु, हर एक के मन में होली स्पिरिट आप कंट्रोल लीजिए। हर एक डाइवर्ट करने वाली बात, भटकाने वाले थॉट्स को यीशु के नाम से कैंसिल आउट करते हैं in the name of Jesus. Thank you father प्रभु आपके वचन के लिए। Thank you for your word Lord, because your word is powerful. धन्यवाद करते तेरे जीवित वचन के लिए जो प्रभु बहुत ही ताकतवर है, सामर्थ्य वचन है प्रभु। और सच में प्रभु आज आपके वचन के द्वारा आपने इस बात को प्रकट किया, अपने वचन से प्रभु तूने हमें बातचीत किया और बताया कि मैंने तुम्हें अंधकार के वश से छुड़ा लिया है और अपने प्रिय पुत्र प्रभु यीशु मसीह के राज्य में प्रवेश कराया है। हालेलुया। यस my Lord, हम सब वो लोग हैं जो प्रभु तेरे राज्य में प्रवेश कर पाए हैं तुझ पर विश्वास करके, और अंधकार से, उस पाप से, उस मृत्यु से, उस हर प्रकार की गलत बातों से प्रभु तेरे नाम पर जब हमने विश्वास किया तो प्रभु हम छुटकारा पाए हैं। और धन्यवाद प्यारे प्रभु, आज यदि प्रभु तेरे लोग आज भी अंधकार के वश में हैं, आज भी नेगेटिव बातों में हैं, आज भी दुष्ट आत्मा से घिरे, आज भी उन्हें लगता है उनके ऊपर श्राप है, वो अंधकार में है, तो प्रभु यीशु मसीह इस वचन के द्वारा, इस वचन को प्रोक्लेम करते हुए प्रभु ये अंधकार के वश से इसी समय छुटकारा पाए। और प्रभु हर प्रकार के अंधकार की बातें, हर प्रकार की दुष्ट आत्माएं, हर प्रकार की वो बुरी लतें, हर प्रकार के वो अंधकार से रिलेटेड एक एक गलत बात इनके जीवन से नष्ट हो जाए। प्रभु तेरे राज्य में ये प्रवेश करने पाए पिता। Thank you Lord. Holy Spirit आप हमारे सहायक हैं, आप हम सबको पवित्र बनाने में, अंश अंश करके बदलने में सहायता और मदद करें प्रभु। इनके थॉट्स जो नेगेटिव हैं प्रभु वो पॉजिटिव हो जाएं। प्रभु जो इनके विचारों में गड़बड़ियां हैं वो गड़बड़ियां दूर हो जाएं। प्रभु जी जो चाल चलन में प्रभु जी बहुत सी बातें गलत हैं, वो गलत बातें उनके चाल चलन से दूर हो जाए। प्रभु दूसरों की ईर्ष्या करना, बुराई करना, ठट्टों में उड़ाना, हर एक गलत बात को प्रभु यदि आपके लोगों के अंदर ये अंधकार की बातें पाई जाती है तो यीशु मसीह के नाम से उस अंधकार के बातों को नष्ट होने की आज्ञा देते हैं, आज्ञा देते हैं, कहते हैं यीशु के नाम से। Thank you father Lord, धन्यवाद। इस समय आपने नौजवानों को उन थॉट से आजाद किया, बुरी अभिलाषाओं से, वो बड़े बड़े गलत कामों से प्रभु तूने इन्हें आजाद किया है। प्रभु इनके माइंड में अपनी, अपने वचन के प्रकाशन को दिया है लॉर्ड, क्योंकि प्रभु आज इस बात पर ही बिलीव करे लॉर्ड कि हम सब प्रभु उद्धार पाए हुए, प्रभु हम सब छुड़ाए हुए लोग हैं परमेश्वर, और आज ये इस बात को जानने पाए पिता। कोई भी ऐसे थॉट यदि इन्हें लगता है कि इनके ऊपर बंधन है, श्राप है, यदि प्रभु किसी ने जादू टोना किया है, तो प्रभु आज इस वचन के द्वारा ये छुड़ाए गए हैं और ये प्रभु इन सारी बातों से छुटकारा पा चुके हैं। पिता मैं धन्यवाद करती हूँ, इस वचन पर ये बिलीव करने पाए। I proclaim this word in the name of Jesus Christ Lord. Thank you Father. आपके वचन पर तेरे लोग बिलीव करें प्रभु, विश्वास करें पिता। धन्यवाद पिता। आज जितने लोग बीमार हैं प्यारे प्रभु, ये विश्वास करें प्रभु कि तूने उन्हें बीमारी के वश से छुड़ा लिया प्रभु। यदि दुष्ट के द्वारा कोई भी बीमारी इनके शरीर में आई है, यीशु के नाम से उस बीमारी को आज्ञा देते हैं, कहते हैं छोटे बच्चे जो इस समय पैदा हुए हैं या फिर छोटे हैं, यीशु के नाम से उनके शरीरों को छोड़कर चले जाओ। नौजवानों के शरीर से निकलकर चले जाओ, बुजुर्गों के शरीर से निकलकर चले जाओ। बीमारी हम तुम्हें यीशु के उस सामर्थी नाम से आज्ञा देते हैं, चले जाओ इसी वक्त यीशु के नाम से। Cancer, tumour, ulcer, paralyse, piles की बीमारी, स्टोन प्रॉब्लम, हर प्रकार के अंदरूनी अंगों में बीमारियां चले जाओ यीशु के नाम से। हर प्रकार के डिसऑर्डर्स यीशु के नाम से दूर हो जाए प्रभु। हड्डी हड्डी, मांस मांस, नसें चंगी हो जाए यीशु के नाम से। Thank you father. छोटे से लेकर बड़े तक प्रभु एक एक को इस समय आपने स्पर्श किया, चंगा किया, क्योंकि तूने इनकी दुर्बलता को, इनकी बीमारी को अपने ऊपर लेकर इन्हें चंगा किया है। Yes Lord, your word is powerful and live Lord. हाँ, तेरा वचन सामर्थी और जीवित है, इस पर हम वचन करते हैं। ये रहमा है प्रभु, और तेरे लोग इस रहमा को जीने पाए पिता। Thank you father Lord. धन्यवाद प्यारे प्रभु जी, धन्यवाद। आज रात्रि में प्रभु अपने लोगों को अच्छी नींद से सुलाएं, ताकि नया दिन आपके साथ में देखे। जो बहुत ज्यादा बुरे सपने देखते हैं, बुरे ख्याल आते हैं प्रभु, नींद आने में समस्या होती है, रात भर जगे होते हैं प्रभु, यीशु के नाम से अच्छी नींद आप इन्हें दें। बुरे सपने, डर को दूर कर इसी समय, और प्रभु तेरे लोग तेरी प्रशंसा करें। जितने भाई बहनों ने इंस्टा में, फेसबुक में, टेलीग्राम में और आज यूट्यूब कमेंट्स में प्रभु अपनी विनतियों को भेजा है पिता धन्यवाद। आप सुनने वाले और उत्तर देने वाले प्रभु हैं। Thank you Lord, आपने इनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया, इनके लाइफ के प्रभु हर प्रकार के कलेश को दूर किया, इनके जीवन से नेगेटिविटी को दूर किया और हर प्रकार के अंधकार के वश से तूने छुड़ा लिया। धन्यवाद, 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 आपने हमारी प्रार्थना सुना। जितने भाई बहन प्यारे परमेश्वर प्रभु आप में और अधिकाई से बढ़ना चाहते हैं, पवित्र आत्मा आप उन्हें बढ़ाएं, आप उन्हें इंक्रीज करें, आप उन्हें ग्रो अप करें होली स्पिरिट की गाइडेंस के through. Thank you father Lord. धन्यवाद करते जितने भाई बहन सेवा कार्य कर रहे हैं, हमारे साथ प्रार्थनाओं में शामिल होते हैं, लोगों तक प्रार्थनाएं शेयर करते हैं, वचनों को शेयर करते हैं, बहुत से लोगों को तेरे राज्य के लिए जीत रहे हैं प्रभु। ये तेरे लोग हैं जो तेरे राज्य के लिए कार्य कर रहे हैं, जिन्होंने प्रभु आपके राज्य में बोया है। प्यारे परमेश्वर उनका वो बीज उनके जीवन में बहुत आयत से फलवंत हो और भरपूरी बहुत आयत उनके जीवन में हो। तेरे लोग कभी किसी के आगे हाथ फैलाने वाले ना हो, कर्जदार ना हो, घटी कमियों में ना हो, वरन सब कुछ में संपन्न, सिद्ध, प्रॉस्पर ये होने पाए पिता। इनके लिए बहुत कुछ इनके पास हो तेरे कामों को करने के लिए। प्रभु अपना जीवन में प्रभु बेहतर और उत्तम जीवन जीने के लिए इनके पास बहुत कुछ तेरे स्वर्गीय भंडार से पूरा होने पाए। Thank you father Lord, धन्यवाद आपने हमारी प्रार्थना सुनी, उत्तर हाँ आमीन में दिया। यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।